चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Tech News. इस हफ्ते की आखिरी Tech News है और जबरदस्त है, कुछ इतनी इंटरेस्टिंग खबरें लाया हूं आपके लिए, you are absolutely going to enjoy it. पहली चीज जो है, देखिए कैसे टेक्नोलॉजी चेंज करती है the way we conduct our business. For example ATM में जब हम जाते हैं तो डेबिट कार्ड लेके जाते हैं और फिर पैसा निकालते हैं। Very soon you will not need a debit card दोस्तों। जी हाँ, आपके मोबाइल से ही UPI के थ्रू आप निकाल पाओगे। कैसे? बेसिकली क्यूआर कोड होगा, उसे स्कैन करना है, आपके UPI ऐप में से उसे ऑथोराइज करना है, and that's about it, cash निकल आएगी। जी हाँ, you will not require a debit card. ATM में जाके विदाउट डेबिट कार्ड पैसे निकालो, है ना। वैसे दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो, पहली बार हमारी Tech News देख रहे हो, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम एक नया वीडियो अपलोड करते हैं। Tesla is doing very very well दोस्तों, they are really doing well. मतलब ये जो क्वार्टर हुआ फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2021 में, उन्होंने रिकॉर्ड कर दिया, रिकॉर्ड सेल्स किए हैं उनके मॉडल वाई के, एक्स एंड एस जो है, मॉडल एस मॉडल एक्स, ये भी बहुत अच्छी तरह से चल रहे हैं। They are beyond the expectations, मतलब जो एस्टिमेट कर रहे थे एनालिस्ट लोग, जी हाँ, वो भी बीट कर दिया है। So Tesla is doing very well. वैसे इंडिया में आ गया है, अप्रैल फूल जोक आया था कि मॉडल वाई नहीं मॉडल I launch कर दिया है, लेकिन that was April fool. जी हाँ, प्री बुकिंग वगैरह भी के बारे में भी बात कर दी थी, it was April fool. White Chapel, White Chapel, White Chapel, जी हाँ, ये नाम होने वाला है Google Pixel 6 के चिपसेट का। ये गूगल का खुद का चिप होने वाला है। वो सैमसंग से अब बात कर रहे हैं to produce their own chipsets. जी हाँ, जैसे एप्पल ने उनके खुद के बायोनिक चिपसेट्स बनाते हैं वो, वैसे ही कुछ गूगल भी करने वाला है उनके पिक्सल फोन्स के लिए। सो यस, बायोनिक के लिए शायद कॉम्पिटिशन आ सकती है। अब देखना यह है कि भाई कितने अच्छे होंगे White Chapel chip, chipset, White Chapel chipset. Yes, वैसे Tech News अच्छी लग रही है, लाइक करना मत भूलिए, एक घंटे के अंदर कमेंट कीजिए, you know what happens. वैसे दोस्तों हमने आपसे पूछा था पोल में कितने लोगों के पास 5G phone है, कितने लोगों के पास 4G है, कितने लोग सिर्फ 2G 3G पे हैं। 3% लोग अभी भी 2G 3G पे ही हैं। 5G phone 9% लोगों के पास है, that is very interesting. जी हाँ, 9% लोगों के पास, और बाकी कुछ 83% लोग हैं, 83 नहीं 85 है, 89, जो भी परसेंट है दोस्तों वो है 4G वाले। So majority of them have got 4G phone still. वैसे दोस्तों आईफोन का जो छोटा कॉम्पैक्ट एसई आता है दोस्तों, अगले साल का जो एसई होने वाला है वो 5G होने वाला है। Yes, it is going to be a 5G and with smaller form factor 4.7। और 2023 का जो होने वाला है दोस्तों वो बड़े स्क्रीन के साथ आएगा। अभी जो नेक्स्ट साल का आएगा वो अभी भी छोटा होने वाला है। वैसे कॉम्पैक्ट फोन्स कितने लोगों को अच्छे लगते हैं, पोल इसी के ऊपर रखते हैं। आज का जो पोल है कॉम्पैक्ट स्मार्टफोन्स के बारे में, जरूर पार्टिसिपेट कीजिए।
वैसे दोस्तों इन्फिनिक्स का हॉट टेन प्ले ये आने वाला है, कल मैंने बताया था। अब उन्होंने ये कहा है कि सेकेंड हाफ ऑफ 2021 में दो 5G phones लाने वाले हैं। और याद रखिए ये जनरली बजट फोन्स होते हैं 10,000 से 15,000 के बीच में, एंड ये मीडियाटेक चिपसेट के ऊपर होने वाले हैं। सो जो इनके डायमेंसिटी चिपसेट है 5G उसके ऊपर। सो इन्फिनिक्स भी 5G रेस में घुस रहा है, नॉट बैड नॉट बैड। वैसे दोस्तों एक चीज़ बतानी थी आपको, क्या आपने हमारा स्पॉटिफाई पे पॉडकास्ट है उसको सब्सक्राइब किया? नहीं किया तो जरूर कीजिए। ये जो Tech News होती है स्पॉटिफाई पे भी आप सुन सकते हो। यस वी आर पॉडकास्टिंग. सिर्फ Tech News ही नहीं दोस्तों, इवन आस्क अरुण जो है वो अब स्पॉटिफाई पे जाने वाला है, तो जरूर देखिएगा। अगर आपको सिर्फ देख, मुझे देखना नहीं है, आपको अगर सुनना है मुझे तो जरूर उसके ऊपर ट्राई कीजिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। और एक इंपॉर्टेंट बात, टीकेएफ ट्रैकिंग के फंडे, जी हाँ, छह तारीख को कुछ बहुत बड़ी चीज आ रही है, रुकिएगा उसके लिए। अगर उसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर दीजिएगा, make sure you do that. वैसे दोस्तों कोर्टाना, जी हाँ, विंडोज पे होता है, वैसे ही एंड्रॉइड और आईओएस पे भी था, लेकिन एंड्रॉइड और आईओएस पे दोस्तों अब it is dead, it is no more available. वैसे कोर्टाना कौन इस्तेमाल करता था माइक्रोसॉफ्ट का? आपने कभी किया है? नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Have you ever used Microsoft Cortana on Android and iOS? Windows के ऊपर बात नहीं कर रहा हूं, आईओएस या एंड्रॉइड के ऊपर जरूर बताइएगा। दोस्तों चाइना में realme X7 Pro का एक्सट्रीम एडिशन लॉन्च हो गया है। जी हाँ, डायमेंसिटी 1000 प्लस है, 5G है, इसके अंदर कर्व्ड स्क्रीन आती है, ओवरऑल अच्छा है। और इसकी जो प्राइस आई हुई है eight G B one twenty eight G B base variant है twenty three nine nine yuan, इसका मतलब कुछ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड वगैरह है। और ऊपर वाला जो वेरिएंट है वो कुछ ट्वेंटी सिक्स नाइन नाइन युआन का है। सो यस, इंडिया में लॉन्च होगा या नहीं? I don't think so, I don't think it will launch. आपको क्या लगता है? फाइनली दोस्तों आपको बता दूं, रेडमी का जो गेमिंग फोन है वो पोको के नाम से आएगा, ये मैंने कल बताया था। अब दोस्तों टेना के ऊपर पोको एफ के नाम से लिस्टिंग हो गई है। यस, सो बेसिकली रेडमी का जो गेमिंग फोन है जो डायमेंसिटी 1200 पे है, जिसमें एयर ट्रिगर्स है, जिसमें 144 hertz fast refresh rate screen है, ये पोको एफ के नाम से आने वाला है। And yes, it is going to launch in India. अब पोको एफ है या एफ ट्वेंटी है, एफ टेन है, वो पता नहीं, बट पोको एफ के नाम से आने वाला है, एफ सीरीज में आने वाला है। So good, not bad, not bad at all. क्या लगता है आपको इसके बारे में? चलिए दोस्तों आज की Tech News होती है खत्म इधर। अच्छे डील्स ऑफर्स वगैरह हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। It's always a good habit to go and check out the description, links दिए हुए हैं उधर। वक्त होता है ऐप ऑफ द डे का, पीसी बिल्डर। दोस्तों आपको अगर पीसी बिल्ड वगैरह अच्छे लगते हैं तो डेफिनेटली ये ऐप आपको अच्छा लगेगा। अलग-अलग कंपोनेंट्स वगैरह हैं, उसके साथ आप पीसी बना पाओगे। So very interesting PC builder है ऐप का नाम, जरूर जाके देखिएगा, लिंक दे रहा हूं नीचे डिस्क्रिप्शन में। वक्त होता है Trakin Tech ट्रेजर का कुछ दिखा आज की Tech News में इधर उधर आजू बाजू आगे पीछे अगर दिखा तो जाइए कमेंट सेक्शन में हैशटैग टी डी डी ए डालिए, टाइम स्टैम्प डालिए, स्पेसिफिकली हमें बताइए आपने क्या देखा, क्योंकि अगर आप सही हो आप जीत पाओगे पेटीएम का गिफ्ट वाउचर। और कल के हमारे पेटीएम गिफ्ट वाउचर के विनर है करण रावत। कंग्रेचुलेशंस करण जी, भेज दीजिए आपका पेटीएम का मोबाइल नंबर, हम भेज देंगे आपको आपका Paytm gift voucher. And now time for the most important segment of this tech news, आपका नाम लेने का, हमारे सुपरस्टार का नाम लेने का। हमारे कल के तीन सुपरस्टार फीचर्ड कमेंटर्स हैं अयान काचवाला, सोरन्ना शेट्टी, Lakshmi Surendranath, congratulations. Lovely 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 comments दोस्तों। ऐसे ही रोज कमेंट्स करते रहिए, ऐसे ही रोज मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा, ऐसे ही कुछ लोगों को हार्ट्स लाइक्स रिप्लाईज देता रहूंगा। चलिए दोस्तों, आज की हमारी Trakin Tech News episode number 1003 खत्म होती है इधर ही। अगर अच्छी लगी यस लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं हो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking, stay safe and have a great weekend.